हेलो दोस्तों, आ, तो चारों तरफ नेगेटिव एनर्जीज, मतलब कहने की मतलब ये है कि चारों तरफ कोरोना, कोरोना गाइडलाइंस, ये सब मतलब सुनते सुनते मतलब क्या मतलब दिमाग ख़राब हो जाता है कभी कभी। एंड बहुत एक एक होता है ना, सुबह सुबह उठो एंड फालतू के न्यूज़ सुनो, फालतू नहीं एक्चुअली मतलब काम की है, बट मतलब वही सेम न्यूज़ एंड वो भी नेगेटिव। आप मतलब समझ चुके होंगे कि किस बात की बोल रहा हूँ। मतलब आज इतने जन का डेथ हुआ कोरोना की वजह से, आज यहाँ पर पुलिस ने इसको मारा उसको पीटा, मतलब ब्लैक फंगस आ गया, वो आ गया, बहुत सारे एनर्जी। सबके लिए ट्रीटमेंट तो हमको पता चल गया है एक कि stay home, stay safe, stay healthy, hygiene maintain करो, इम्यून सिस्टम को ठीक रखो, खाना ठीक खाओ, यही है। इसके साथ हमको अभी अगर हम लोग हम लोग अभी लॉकडाउन पे हैं तो लॉकडाउन को किससे मतलब फ्रूटफुल कैसे यूज करें, इसीलिए आज थोड़ा मैं डिफरेंट टॉपिक लेके आया हूँ जो कि बहुत ही इंपॉर्टेंट है एंड बहुत लोगों का प्रॉब्लम भी है ये। तो क्या है वो टॉपिक, जानने के लिए पूरा वीडियो को देखिए एंड लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, कमेंट कीजिए। चलिए शुरू करें। तो टॉपिक ये है कि बॉडी के ऊपर है। मतलब लॉकडाउन में एक बहुत बड़ी प्रॉब्लम है कि कुछ लोग बोल रहे हैं कि बहुत मोटे हो रहे हैं क्योंकि लॉकडाउन में घर पर हैं, बाहर नहीं जा रहे हैं, तो कोई फिजिकल एक्टिविटी भी नहीं हो रहा है। बहुत कम लोग जो घर पर खेला मतलब खेलते हैं, ट्रेडमिल है, दौड़ते हैं उसमें, बट बहुत कम लोग हैं उसमें। तो हम लोग कैसे अपने बॉडी को सही मेंटेन करेंगे? मतलब जो मोटे हो रहे हैं, पतले तो बहुत ही रेयर, बट ज़्यादा मोटे हो रहे हैं, तो मैं ऐसे नहीं बोलूँगा कि आप प्रोटीन डाइट ले लीजिए एंड आप भागिए 10-15 किलोमीटर, 28 किलोमीटर, मैं ऐसे नहीं, जो बिल्कुल भी नहीं बोलूँगा। आप खाना छोड़ दीजिए, मैं ये भी नहीं बोलूँगा। तो आपको मैं जनरली आज पूरा मैकेनिज्म शॉर्टली ब्रीफली बता दूंगा ताकि आपको भी समझ में आ जाए तो आपको क्या करना चाहिए। तो दोस्तों हम खाते क्या हैं? आ, आप अभी बोलेंगे चावल, दाल, दूध, इस सब की बात नहीं बोल रहा हूँ मैं। मैं बोल रहा हूँ कि एक्चुअल अंदर की बात, मतलब हम क्या खाते हैं एक्चुअली, वो है carbohydrate, protein, fat, vitamins, minerals. तो यही मेन चीज़ जो हम लोग खाने में लेते हैं। तो कार्ब मतलब ग्लूकोज, फॉर एग्जांपल ग्लूकोज की बात बोल रहा हूँ जनरली, ओके। एंड हमारे बॉडी किस चीज़ को यूज करता है, बॉडी का जो वाइटल ऑर्गन्स, मैं वाइटल ऑर्गन्स फंक्शन के लिए, जैसे हो गया हार्ट, ब्रेन, ये सब अपना अपना फंक्शन करते हैं, तो वो फंक्शन के लिए कौन सा चीज़ इस्तेमाल करते हैं, ये सबको ये सब चीज़ मालूम होना चाहिए। तो मेनली हमारे बॉडी जो है, पूरा बॉडी स्केलेटल मतलब मसल हो, हार्ट हो, ब्रेन हो, ये सब यूज करते हैं ग्लूकोज एंड फैट को। जी हाँ, ग्लूकोज एंड फैट को फ्यूल की तरह इस्तेमाल करते हैं ये। तो और बिल्डिंग मटेरियल जो है, मतलब ये मसल जो आप देख रहे हैं, मसल बिल्डिंग मटेरियल समझ रहे हैं, मतलब कौन सी चीज़ में ये बना हुआ है अगर आपको कोई पूछेगा तो ये है protein, mainly protein. But fuel आप समझ रहे होंगे, अगर ये गाड़ी होगा, गाड़ी का जो पूरा चेचिस वो है प्रोटीन, बट जो फ्यूल आप जो तेल डालते हैं ये है कार्ब एंड फैट, मतलब glucose and fat. And जो इंजन ऑयल हम बोलते हैं, इंजन ऑयल इसमें थोड़ा मतलब इजी इजी अंडरस्टैंडिंग के लिए ये एग्जाम्पल दे रहा हूँ। अगर इंजन ऑयल की बात किया जाए तो इंजन ऑयल ये है विटामिन एंड मिनरल्स। तो आपको एक चीज़ मैं बता दूं कि आप खाए कार्बोहाइड्रेट, प्रोटीन, फैट सब कुछ आप इंटेक किए, तो पहले आपका क्या होगा जब आप खा रहे होंगे एंड खाने के दो घंटे तक क्या होगा आपका, आपका मेनली ग्लूकोज यूज होगा एंड ग्लूकोज ही यूज होता है मेनली पहले मतलब प्राइमरी स्टेज में एनर्जी के लिए, ठीक है। तो ग्लूकोज यूज होगा, ग्लूकोज के बाद आएगा स्टोरेज ग्लूकोज। बात को गौर से ध्यान दीजिए, एक स्टोरेज फॉर्म में हमारे बॉडी में ग्लूकोज रहता है तो उसको बोलते हैं ग्लाइकोजन। स्टोरेज फॉर्म में ग्लाइकोजन <clears throat> मतलब ग्लूकोज का जो स्टोरेज फॉर्म है वो इस्तेमाल होगा। फिर क्या इस्तेमाल होगा, फैट, फैटी एसिड, मतलब फैट, फैटी एसिड जो भी है, ओके ओके फैट, आपके इजी पर्पस के लिए मैं फैट ही बोल रहा हूँ, फैट इस्तेमाल होगा। फिर जाके मतलब इस तीनों को मेनली ध्यान दीजिए, देखिए ग्लूकोज, देन आपका स्टोरेज ग्लूकोज, देन आपका फैट, एंड then बहुत ही लास्ट में जाके प्रोटीन यूज होगा, जिसको मतलब प्रोटीन यूज होगा मतलब आप समझ लीजिए कि प्रोटीन का ब्रेकडाउन होगा, डायरेक्ट मसल से ब्रेकडाउन होगा, तो वो कि बहुत ही आ, मतलब लीन हो जाओगे, काकेक्सिया उसको बोलते हैं मेडिकल टर्म में, बहुत ही मतलब दुबले पतले एंड बहुत ही मतलब वीक जैसा दिखोगे, मतलब बहुत ही वीक दिखोगे। तो उसको छोड़ दीजिए, वो तो बहुत ही मतलब लॉन्ग स्टार्वेशन, जो लोग मतलब फ्रीडम फाइटर्स थे वो लोग करते थे, मतलब दस दिन पंद्रह दिन बिना खाए, तो वो स्टेज तो वाकई में मतलब खतरनाक है हमारे। तो मैं आज आपको बोलूँगा पूरा एक जनरल हम लोग जो करते हैं वो चीज़ के बारे में ज़्यादा ध्यान से आपको सुनना होगा। तो आप खाए कार्बोहाइड्रेट मतलब ग्लूकोज खाए, तो ग्लूकोज आप सब कुछ खाए, ग्लूकोज फैट प्रोटीन सब कुछ खाए, तो ग्लूकोज पहले ग्लूकोज इस्तेमाल होगा, फिर आपका फैट इस्तेमाल होगा, समझ रहे हैं। तो क्या होगा, पहले दो घंटे तक आपका ग्लूकोज शुरू हुआ, ग्लूकोज आ, मतलब ख़त्म हो गया, तो दो तीन घंटे के बाद थोड़ा सा फैट यूज होगा, थोड़ा सा ध्यान दीजिए इस चीज़ को, थोड़ा सा फैट यूज होगा एंड बाकी स्टोरेज ग्लूकोज जो है आपके बॉडी में वो यूज होगा, समझ रहे हैं। फिर दो मतलब दो से चार घंटे के बाद चार घंटे के बाद सोलह घंटे तक वो फैटी एसिड मतलब फैट फैट का थोड़ा थोड़ा बर्न होना शुरू होगा। फिर सोलह घंटे के बाद और ज़्यादा फैट बर्न होना शुरू हो जाएगा। समझ रहे हैं मेरी बात को? तो चीज़ ये है कि अगर आपका आदत ऐसा हो, आप समझ चुके होंगे कि मैं किस चीज़ का बात बोल रहा हूँ। अगर फैट आपको बर्न करना है तो क्या करना होगा, आपको थोड़ा गैप, खाने का गैप बढ़ाना होगा। समझ रहे होंगे? अगर आप हर दो घंटे में खाना खाते रहेंगे तो खाने में तो जाहिर सी बात है थोड़ा ग्लूकोज तो जाएगा ही, तो फैट बर्न ही नहीं होगा। समझ रहे हैं? तो इसीलिए आपको क्या करना पड़ेगा कि जो गैप है वो गैप को थोड़ा ज़्यादा ड्यूरेशन रखना पड़ेगा। मतलब आप अगर फैट एक्चुअल में बर्न करना चाहते हैं तो दो घंटे नहीं, मतलब छः सात आठ दस घंटे ऐसे गैप रखिए खाने में, अगर आपको एक्चुअली में फैट बर्न करना हो। एंड मैं ये चीज़ बोल रहा हूँ, मैं, मैं एक एवरेज से बोल रहा हूँ, ये चीज़ ये चीज़ person to person to person to person vary कर सकता है, मेटाबॉलिज्म के ऊपर भी डिपेंडेंट है, बहुत सारे फैक्टर हैं। बट मैं एक जनरल सी बात बोल रहा हूँ जो हम लोग डे टू डे लाइफ में खाते हैं, नॉर्मल एक मील की बात बोल रहा हूँ। अगर नॉर्मल मील के नॉर्मल मील डाइजेस्ट मतलब ग्लूकोज का लेवल दो घंटे तक हाई रहता है, फिर फैटी एसिड ऑक्सीडेशन शुरू हो जाता है, मतलब फैट बर्न शुरू हो जाता है। फैट बर्न थोड़ा सा शुरू होता है, मतलब बहुत ही मतलब नॉर्मल, एंड उसी टाइम ग्लूकोज का जो स्टोरेज ग्लूकोज है वो भी यूज होना शुरू हो जाता है। फिर आपका शुरू होता है फैट का थोड़ा ऐसे साइकिल जाता है, तो थोड़ा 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 और ज़्यादा बर्न होना शुरू होता है। तो आपने जितना गैप देंगे, तो इतना गैप मत दीजिए कि गैस हो जाए। मतलब अगर किसी का गैस हो, अभी कमेंट में बोलेंगे कि अरे मेरा तो गैस है, पूरा उड़ा दोगे मुझे तुम, नहीं ऐसा नहीं, मैं बस एक जनरल से बोल रहा हूँ, मैं फिर से बोल रहा हूँ, ये एक नॉर्मल सी बात बोल रहा हूँ, स्पेशल केस के लिए नहीं। जिन लोगों का गैस पेट है तो उन लोगों को तो खाना पड़ेगा, मतलब जैसे डॉक्टर की एडवाइस है वैसे ही आपको फॉलो करना पड़ेगा। तो यही है चीज़। एंड बाकी रहा फिजिकल एक्टिविटी। फिजिकल एक्टिविटी तो बहुत ज़रूरी है एक्चुअली, क्योंकि फैट में बहुत एनर्जी होता है एंड आप अगर फिजिकल एक्टिविटी करेंगे, बहुत ही स्ट्रेनुअस फिजिकल एक्टिविटी, उसमें आपका बहुत ज़्यादा फैट बर्न होगा। वो तो आपको पता है, हर जगह आपको इंटरनेट में मिल जाएगा। बट आपको मेटाबॉलिज्म समझना चाहिए कि कैसे कैसे हमारा बॉडी चीज़ों को इस्तेमाल करता है, इसलिए आपको ये वीडियो बनाया। एंड आशा करता हूँ आपको वीडियो पसंद पसंद आया होगा एंड आपको समझ में आया होगा कि मैं किस चीज़ का बात बोल रहा हूँ एंड कौन सा चीज़ कार्बोहाइड्रेट है, कौन सा चीज़ प्रोटीन है, कौन से खाने में विटामिन होते हैं, ये आपको जस्ट गूगल कीजिए, आपको ये चीज़ मिल जाएगा। जस्ट गूगल कीजिए कि कौन सा चीज़ एंड इमेज में देख लीजिए क्या क्या है। चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, नोटिफिकेशन बेल आइकन को दबाइए एंड जुड़िए जुड़े रहिए मेरे साथ इंस्टाग्राम पे, मैंने लिंक दे दिया डिस्क्रिप्शन में। Thanks for watching.